ओम शांति। आज 16 फरवरी 2022 है। आज के Slogan में ये बात स्पष्ट रूप से बताया गया है कि फरिश्ता स्वरूप क्या है और इस फरिश्ते स्वरूप से किस विधि से साक्षात्कार होता है और इससे प्राप्ति कैसे होगी, स्थिति की प्राप्ति कैसे होगी। तो आइए सुनते हैं आज का Slogan. फरिश्ते स्वरूप का साक्षात्कार करने के लिए शरीर से डिटैच रहने का अभ्यास करो। फरिश्ता माना ही अव्यक्त लाइट की आकारी शरीरधारी। हम समय प्रति समय जब हम गहन योग तपस्या करते हैं तो इस शरीर में रहते हुए भी हम अपने अंदर फरिश्ते स्वरूप स्थिति का अनुभव करते रहते हैं। एक होता है स्वयं फरिश्ते स्वरूप का अनुभव करना और दूसरा होता है दूसरे लोगों को हमसे फरिश्ते स्वरूप का साक्षात्कार होना। दोनों में बहुत गहरा कनेक्शन है। जितना जितना हम चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते अंदर ही अंदर शरीर से न्यारा रहने का, शरीर से डिटैच रहने का अभ्यास करते रहते हैं, उतना उतना हम अपने अंदर फरिश्ते स्वरूप का अनुभव गहरा करते रहते हैं। और जितना जितना ये न्यारा रहने का, शरीर से डिटैच रहने का अभ्यास पक्का होता जाता है, उतना उतना हम अपने अंदर ऐसा महसूस करते हैं कि हम डबल लाइट है, लाइट रूप भी है, माइट रूप भी है। शरीर में आना और शरीर से जाना ऐसा सहज महसूस होता है जैसे लूज कपड़े को पहनना और उसे बदलना। तो जब ये स्थिति पक्की हो जाती है तो दूसरों को हमसे फरिश्तेपन का साक्षात्कार हो जाता है। अर्थात मैं स्वयं फरिश्ता स्वरूप की अनुभूति में स्थित होती हूँ और लोगों को मुझसे उस फरिश्ते स्वरूप का साक्षात्कार सहज हो जाता है। जिस तरह से एक अंधकारमय कमरे में अचानक ही रोशनी फैला दिया जाता है तो क्या होता है, धीरे धीरे आँख खुल जाती है और आँख खोल करके देखते हैं तो रोशनी ही रोशनी नज़र आती है। उसी तरह से इस शरीर रूपी अंधकार में रहते हुए भी आत्मा जैसे रोशनी है शरीर के अंदर, और लोगों को ये शरीर दिखाई नहीं पड़ता, लेकिन वो लाइट, फरिश्ता स्वरूप लाइट और माइट स्थिति ही दिखाई पड़ती है। यही साक्षात्कार स्वरूप है।
तो इसके लिए मुझे बार बार डिटैच रहने का अभ्यास करना होगा। शरीर से डिटैच, शरीर के भाव स्वभाव से डिटैच, हद के सभी बातों से डिटैच रहने का अभ्यास करना होगा। आइए सारा दिन हम न्यारे अर्थात डिटैच रहने का अभ्यास करें। ओम शांति।